सवाल यह है कि आपको अगर चुनना हो कि अभी तक कि आपके जीवन के सबसे अच्छे पांच क्षण कौन से हैं तो कौन कौन सेक्षण बताएंगे सबसे पहला तो मेरा मैं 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 मैरे मैं तो साधी को लेकर है सर मेरा सोले जनवरी 2017 को साधी हुई और सबसे खुबसूरत पल उसको में बानता हूं और दूसरा सर मेरा IRPS में जब सलेक्शन हुआता तो उस चंड मेने जब लिश्ट में नाम देखा था तो वो सबसे अच्छा था दो इसके लावा सर टैंथ क्लास में मेरा सबसे हाइस मार्क्स आये थे अपने आसपास की जो भी गाउं थे और मुझे सम्मान भी दिया गया अब थोड़ा में सुषता हूं चली हो जब देखा जल देखेंशन भी अल्द बेस्ट आपका इंटरुड़ा हुआ जा सकते हैं अब थेंकिसर आव यह वैठो थेंकिसर आपकी इंटरुणिंग क्या है आज के इंटरुट के सर बोई नर्वस ने सैंव मदब फैमिलियर नह हो पाता हूं क्यों है तो बढ़िया जॉब में हो सब बढ़िया रहा है और सबसे आदा दवाब आज के इंटरुव में सुस किया है मैंने पता नहीं क्यों सर इसका पर पर सिर्फी होता है हम लोग वाज सब बैशते हैं तो पहरे हम डिसाइल करते हैं कि कौन क्या आपका बाइड़टा है उसमें कुछ छोड़े नहीं जैसे डासर मैंजमेंट में सर्टिफिकेट आप में लिख दिया है और यह कैसा भी हुआ डिसास्टर बढ़ाई तो अपने खुद लिखा हैं फॉर्म में मान के चलिए कि जो पांस लोग बैठेंगा यूपी एसी में म तो ही बहुत सभाविक बात है कि उस पर तयारिया आपकी अच्छी होनी चाहिए थी ती के मैं पोगता दो देखों केंट्री बढ़िया है ड्रेस बहुत ही बढ़िया है सिटिंगा बहुत अच्छा है इसमें तो कुई बाते नहीं है हो क्या रह कि आंसर से मिना वो धार और तो सहस्ता कहीं कहीं मिसिंग है कैसे अच्छी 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 आप से पूछ आ गया तो आपने बहुता है थोड़ा सिस्ट्मेटिक होता क्योंकि यह प्रशन तो सवावरिक है एक्सपेक्टिट है ऐसा लगा कि एक बाक्य बोला फिर आपने शेकिन सोचा फिर बोल दिय है तीसरा बोल दिया वीडियो देखना तर सुम्छाइब में आएगा थोड़ा सिस्ट्म से कि सर मेरे नाम जासाब जानते भानू है मैंने यह पढ़ाई की है इस जोब मेरा सेलेक्शन हो गया है और मैं भी इंप्रोव्मेंट के रिए प्रयास कर रहा हूं मेरी हाविक यह ह सिस्टम में एक फ़लो में बात आनी चाहिए हिंदी डिटेश्र आपने क्यों लिया पीसे मीज छोड़के तो ठीक था हिंदी के विवाद़् के ठीक था पर पीसे एम क्यों छोड़ा अगर बात सपश्ट होतीना तो सलीम दिलने जाए मेंबर्स को को चोड़ने की परयाप वाज़े थी आपके पास, यूँ ही नहीं छोड़ दिया, आंसर बुरा नहीं है, अच्छा है, लेकिन थोड़ा कर्मिंसिंग गुशू बनाने की जरूत है, देखूं मैं सर इसको अब आपका नाम भानू है, भानू का मतलब है कि सूर्य पे पूछा जाएगा आपसे, पूछ कि तो हो गई होगा, मैंबर्स के पास, शुरू के दस दिन के बाद सवाल तो होते नहीं, तो ढूंडते हैं सवाल, कि भानू अब तो प्रताब छूट गया, माना प्रताब भी आ सकते हैं, कुछ भी आ सकता बीच पे, फिर स्टिंग के पीछे पढ़ जाएगे, शेर के टाइम चार-पांच दिन के पास, यह थे हैं, टाइम है पास, सी ए ए पर कैसे हैंलिंग करेंगे सिचुएशन के अगर आप दिल्ली में होते तो ठीक आपने कहा, लेकिन किसी भी सिचुएशन में पहले कंस्ट्रक्टिव एप्रोच बताओ, और फिर जो मैनेजमेंट वाली है, या जिसों कैसे हैं कि जो नुकसान हो गया, उसों कैसे मैनेज करने हुआ अपरोच जो है, तो पहली बात, मैं कोशिश करूँगा कि जो दोना समदाएं हैं, उन दोना समदाएं से समदाएं करूं और उन्हें समझाओं कि बिना किसी समदारी के जगड़ा करने का क्या फ अंग्रेजी में हिंदी में कुछ-कुछ शब्दों का उचारन ऐसा है जिस पर अब शयद ध्यान देना बहुत फाइदे बन दे हैं मैं आपको पता रहूं के विल जैसे आपने का मैं कंसल्टेट करूँगा कुछ शब्द ऐसे हैं जो और मेंबर सुना ये का शब्द ऐसे सुनके थोड़ा सा अटपड़ा सा लग सकता है अनिजी कोशिश कीजिए कि ऐसा कोई शब्द जुगल से ना आए एक मैंने नौट कर दिया तो कंसल्टेट हिंदी में अपने उद्यमी को उधमी बोला उद्यमी हुए उद्यमी है दह दह नहीं ओ अध़ा है को अधियम चानि पाश्यांठ मिश्चा संउम पहले से पता रहे हैं अब ज्यान दे सकें तो वडही है जैसे कंसलेट ने प्र निएक कर शिछ सिवार्गे कर आञे हैं कब फr순 के निई इसलिके स्टेंडर्य पॉइंट इनोंने बता है एक्जेक्टी वही है तीस से लगया कि यह खेलते हैं और उसका सार यह इसका अच्छा इसलिए बता पाये परस्टनल था यह सबसे बेनिफेट में रहता हूं इसलिए लंबाई की बज़े साथ की नॉर्मली जहें नॉर्मली कि यह से अच्छा इसलिए बता है